अक्का साहिब के मेहंदी फ़ंक्शन के दौरान फिर से हुई सभी से बड़ी गलती और यहीं पर आएगा सीरियल Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ ईशान साटम सर की घटिया हरकत का खुलासा राव साहिब के सामने कर देता है तो वहीं राव साहिब का भयंकर गुस्सा साटम सर पर फूट पड़ता है और वो साटम सर को कॉलेज से निकाल देने का फैसला करते हैं और ईशान से ये साफ साफ कहते हुए नज़र आने वाले हैं कि ईशान, इस कॉलेज की इज़्ज़त अब तेरे हाथ में है, कैसे भी करके इस मैटर को रफा दफ़ा करो और स्पेशली अपनी पत्नी उस सभी से बोल के वो इन सब कॉलेज के मैटर से दूर रहे। कोई ज़रूरत नहीं है हर मामले में अपनी टांग घुसेड़ने की। और इस बात का खास ख्याल रखना है तुझे ईशान के कॉलेज में जो कुछ भी हुआ है इस, इसकी भनक घर में किसी को भी नहीं लगनी चाहिए। घर में फ़ंक्शन चल रहा है, सब लोग खुश हैं और मैं नहीं चाहता कि फ़ंक्शन कैसे भी स्पॉइल हो। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ राव साहेब निशिकांत को ईशान के सामने ही बुरी तरह से लताड़ते हुए ये कहते हुए नज़र आने वाले हैं कि इतना बड़ा कांड तेरे डिपार्टमेंट में चल रहा था और तुझे पता तक नहीं चला, ऐसे संभालेगा तू मेडिकल कॉलेज की ज़िम्मेदारी। अगर तू मेरा भाई नहीं होता तो मैं तुझे कब का निकाल चुका होता। जहाँ राव साहेब भी इस सच्चाई से अनजान है कि निशिकांत ये सब कुछ जानबूझ के कर रहा है राव साहेब से बदला लेने के लिए। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां दूसरी तरफ भोसले निवास में फ़ंक्शन शुरू हो जाता है तो वहीं अनवी की तबीयत अचानक से काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। वो बुरी तरह से बुखार में तड़प रही होती है, जहां सभी भी तैयार होके वहां खड़ी हो हुई होती है और अश्मिता से कहती है कि काकी आप चली जाइए नीचे फ़ंक्शन में, ये मैं यहाँ रुक जाऊँगी अवनी के पास। तो वहीं मामा जी भी वहाँ आ जाते हैं और ज़बरदस्ती अनवी को गोद में उठाकर नीचे फ़ंक्शन में ले जाने की बात कहते हैं, जहाँ अनवी बुरी तरह से घबरा जाती है और कहती है कि नहीं मैं ठीक हूँ, मैं खुद चली जाऊँगी। तो वहीं सभी को मामा जी की हरकतें और बातें कुछ अजीब सी लगती हैं और उसे मामा जी के कैरेक्टर पर डाउट होने लगता है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ सभी फ़ंक्शन में आ जाएगी और उसे देखकर अक्का साहेब उसे मेहंदी लगाने को कहेंगी तो वहीं सभी मेहंदी लगवाने से साफ मना कर देगी और जिसके बाद ईशान का भयंकर गुस्सा सभी पर फूट पड़ता है और वो सभी को काफ़ी सारी खरी खोटी बातें तक सुना देता है, जहां सभी रोते हुए फ़ंक्शन को छोड़ के अपने कमरे में चली जाएगी। तो वहीं दोस्तों, शो की कहानी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त और दिलचस्प होने वाली है, तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।